उसका टारगेट सीमा नहीं है उसका टारगेट वो बच्चे उसका टारगेट है पुरे देश को दुनिया में सनातन धर्म बढ़ रहा है इसलिए ये प्रक्रियाद चुनाओ के समय बहुत बड़ी पाशुपातिनात मंदिर में मुसलिम इसलाम धर्म को मानने वाला एलाओ ही नमाज का क्या मसला है नमाज पढ़ती थी क्योंकि आप एपी सिंग भी बोले कि वह सनातन धर्म अपना लिया था लेकिन वह यह बात सामने आ क्लाइंट से जुटाती हैं क्लाइंट नहीं है वो पाकिस्तान के पैसे आ रहे हैं पाकिस्तान हमारा दुश्मन देश है वो पाकिस्तान के पैसे आ रहे हैं और उन्हीं पैसों का लें देन इसलिए भारत में काटमाडों में हो रहा है हमारे साथ भारत के जाने माने अडबुके डॉक्टर एपी सिंग और सचिन मीना मौचूद है एपी सिंग के बारे में आप सभी जानते हैं सचिन और सीमा के केस की पहरवी लगातार वो शुरूशे कर रहे हैं इनकी एक शिकायत थी वो शिकायत पर आज ये पानीपत पुलिस से मिलने के लिए पहुंचे थे क्या कुछ हुआ वकील साब आपने भी शिकायत दी दुसीरी दब के जो वकील है वो भी आपकी शिकायत दे रही है आप बोले उनको आतंकवादी वह आपको बोले कि आप उनसे मिले हुए वो उनकी भाशा जो है मौमीन मलिक एलियस मौमीन खान जिनकी बार कॉंसिल पंजावन हर्याना हाई कोट में प्रोसीडिंग चली कैंसिल का ओर्डर पास हुआ बार का लाइसेंस कैंसिल होने के लिए और इस पर माने सरवोच्च नियाले की सुप्रीम कोट वार उस्टेशेश क्योंकि लगातार कुछ महिने से ये व्यक्ति सीमा पर मेरे पर सचिन पर धार्मिक रूप से असंसदी अमारियादित अपमान जनक गैर कानूनी अशलील भाशा का प्रियोग करके विविन तरह से आरोप रत्यारोप लगा रहे हैं जिससे हमारे सनातन धर्म को बदनाम किया जा रहा है सनातन धर्म की उपर आरोप लगा रहे हैं जो सीमा सचिन मीना लगातार अपने परिवार जब पाकिस्तान में थी तभी वो सनातन धर्म ग्रहन कर चुकी थी उसके भारत आई भारत में नेपाल आई नेपाल करास के भारत आई उसका legal process ATS जांच कर रही है पीसी साब तोर पर कहती है कि पाकिस्तान हमारा दुश्मन देश अलियेंस है वहां कि कोई व्यक्ति प्रोसीडिंग यहां नहीं कर सकता है कानूनी कारवाई नहीं कर सकता है उसका अपना स्वेम पार्टी बनकर मुझे सचिन मीना सीमा को लगातार अपमानित नादर कर रहा है आपमानी तो उस पर यहां ESP पानी पत को भेजी थी कुले और सोनी पत को भेजी है और एन हर्याना हाई को कॉझ में बेजी है कि उस पर सीग्रसी है हमने स्टेट्मेंट दिया है सचिन ने भी स्टेटमेंट दिया पंजाब एन हर्याना हाई को कम्प्लेंट भेजी है कि उस पर सीग्रसी यही हमने स्टेट्मेंट दिया है सचिन ने भी स्टेट्मेंट दिया है लिंक सारे हमने दिये हैं कि जिन जिन आधारों पर ये यूटूब चैनल के माध्धम से बदनाम करके ऐसे साजिशने पाकिस्ता से मिलकर पाकिस्तान से लगातार संबंद करके संबंदित लोगों के साथ भारत की भावनाओं का चुनाओं के गाए ती उनको जासुस वो बोले लगातार बोले कि एक ओडियो मेरे पास आई है और ये कैम्प में जाती थी वहाँ पर पोजियों के कैम्प में क्या मानते उस चलाते हैं सीमा मार दी गई सचिन मार दिया गया सीमा के ससुर को मार दिया गया थंबनेल गलत गलत contents डाल कर चलाते हैं सीमा बहां क्या करती जाज का विशय है यह तो ATS जाज कर रही है क्या है क्या नहीं है इस तरह से जूटी जूटी आटिफिचल इंटेलिजेंसी का प्रियोग करके यह वेक्ति लगातार भारत के सनातन धर्म उसका टार्गेट सीमा नहीं है उसका टार्गेट वह बच्चे उसका टार्गेट है पूरे देश को दुनिया में सनातन धर्म बढ़ रहा इसलिए यह प्रक्रिया चुनाओं के समय बहुत बड़ी जब लोग सभा के चुनाव चल लहे थे तो इस प्रक्रिया को इतना तेजी से चलाया गया जिससे कि मोदी जी की सरकार बननी चाहिए खुश होनी चाहिए उसका अपमानित करने ये बदला लेनी की भावना से खरे सरकार के अंगर तो बोलते कि मैं इंसानियत क बच्चों के वेस्ट कस्टोडियन मदर होती है मदर वेस्ट कस्टोडियन जब चार साल पहले तलाक हो चुका वो तलाक सीमा के फादर के समय पापा के समय अबबाजान के समय सामने हुआ तलाक और उसके बाद से वो अपने फादर क्या रह रहे थी उसके बाद जब फादर गुलाम हैदर के वकील बोलते हैं, जैसे कि अभी आपने बोला कि वो पाकिस्तान में थी, तब वो सनातम धरम अपना चुकी थी, लेकिन अभी वो नेपाल में है, गुलाम हैदर के वकील, वहां के होटल मालिक से बाचित की, होटल मालिक वीडियो में ये बोलते हैं नजराए थी इसके बारे में सच्चा ही है तो सचिन जानते हैं या आप सचिन से भी सवाल लेंगे सीमा के इंस्टाग्राम जब वो सीमा पाकिस्तान में थी नेपाल छोड़ी है पाकिस्तान में होली मना रही क्या कोई महिला होली बनाने वाली नमाज पर सकती है वो काफिर हो जाती वहाँ उनके लिए मार दी जाएगी, काट दी जाएगी, कतम कर दी जाती है वो काफिर हो जाती है जब वहाँ होली मना रही, दिवाली मना रही, करवा चौत मना रही वो सब वीडियो कॉलींग कर रही है लगातार जब वो ऐसा कर रहे तो वहां जूट का शरेंत्र है और जैसा आपने बताया अगर नेपाल में हैं और वहां तो इसका मतलब मुलाकात कर रहे हैं लोगों से वहां से पाकिस्तान से लोग आते यह आप बड़ा रूप लगाने, पाकिस्तान. एक सवाल सची ना आपसे, वो बोले कि इन्हों ने शादी नहीं की, जबकि आपका बयान भी आ था कि नेपाल में शादी आप लोगों ने की, और साथ-ाथ दिन आप लोग जहां जिस होटल में रुके थे, होटल के मालिक का भी बयान सामने है, कितनी सचाई है, वो कहरे कि जो मुस्लिम धरम में जो गोस खाता है, वो निवाज नहीं पढ़ सकता, और जो निवाज पढ़ सकता है, और पहली बात यह बिलकुल उन्हें धमका रहा है, या कुछ भी कर रहा है, और जो सराब पिएगा, वो नवाज पढ़ेगा ही नहीं, और क्या गते हैं, वो अंकल के साथ भी, यानि कि जो अंकल जी थे होटल वाले, उनको भी सीमा नाम बताया था, मैंने बोला था कि मेरी पतनी है, और यहां पर आएगी हम रहेंगे, हमने अपने दोनर के नाम जो नाम थे, सचिन मेरा नाम था, और उसका नाम सीमा था, तो मैंने सीमा ही बताया, लेकिन वहाँ पर जो वीडियो सामने आ रहा है, उसमें बोले कि आप लोगों ने नेपाल की आईडी वहाँ दी, नेपाल के कोई तराही छितर की आईडी आपनी दी, सीमा ने भी पहचान चुपाई, पाकिस्तान की होने के बावजूद, पहली बात तो वो क्या कहते हैं, कुछ मा पहचान पत्र कुछ चाहिए, तो अंकल जी ने बस यही बोला था, रहने दे कोई बात नहीं है, तो रहने दे जा तो नमाज का क्या मसेला है, नमाज पढ़ती थी, क्योंकि आप एपी सिंग भी बोले कि वो सनातन धरम अपना लिया था, लेकिन वो ये बात सामने आ रही है तो अगर मैं क्या किते हैं, मैं खाता नहीं था और वो चीज यानि कि नहीं खाता था, तो अगर रस्ते में भी इधर मिलता था, तो इधर मुह करके चलता था मैं, तो सीमा ने एक बात बोली थी, मैं कि अब तुम नहीं खाते तो मैं ही क्यों खाऊं, क्योंकि मैं भी हिंद प्रवाइब आप लोगों का बयान आया था उन्होंने शिकायत भी दिया आप लोगों कि आपने आतंकवादी बोला आपने बोला कि अरब देशों से फंडिंग इनको मिलती है कोई कियो नेपाल जाएगा अपLING कर रहे हैं वो पाकिस्टान के पैसे आ रहे हैं और उनी पैसे इसलिए भारत मने काटमाड़ो में हो रहा है तो आप क्या कहना चाओगे सचिन सुरुक्ष एजेंशियों पर यकीन है उसके बावजुद भी सवाल उठाए जारे ओडियो का जिकर किया जाता है सीमा को बार-बार जासुस कहा जाता है कितना बुरा लगता फिर आपको बहुत बुरा लगता है और बहुत गिल्टी फिल हो हमने कि सच क्या है और गलत क्या गुलाम हैदर हिंदुस्तान आ रहे हैं ऐसा गुलाम हैदर के वकील का कहना है कि वह जल्द इंडिया आएंगे कुछ सबूत लेकर यहां वह दस जुन को भारत आ रहे आने वाले थे तो भारत ना कर नेपाल पहुंचे हैं नेपाल पहुंच की जाच की जाए वो सब जाच की जाए तो मिनकी जाच होगी इस बज़े से डर के मारे वहां जिके नेपाल गया पैसा लेनी अब आखरी सबाल सर आपसे आगे क्या कानूनी कारवाई रहेगी आप जाने माने वकील है इस केसमें आपके ओपर भी काफी आरोप लगाए एक फिर लिए उनके भुलाफ बार कॉंसिल ने लाइसन्स चन्री गण ने सस्पेंड किया जिस टीचर के घर पता चला है जिस टीचर ने पढ़ाया लिखाया बढ़ा कीया क्किलाया कपड़े पहनाए उस हैजिर का मकान घर क被 सिरी भगवाण किया और War Council of India में भी उनके खिलाफ शिकायतें चल रही है और भी कई F.I.R. इस तरह की हैं जो दर्ज हैं जिनमें RTI के मताबिक RTI की कॉपी है जिसमें लिख रहे हैं कि अभी उसमें वांचित हैं आपने बोला लाइसेंस रद हो गया वो बोलते हैं मैंने डोकुमेंट जमा करा दिये थे कोई रद नहीं है इसको लेकर उन्हें प्रेस वर्ता भी बकाइदा की थी रद हुआ तभी तो जमा कराए गलत कर रहे हैं रद हुआ है सरेंडर का ओडर है आपको भेजा है मैंने उस सरेंडर का ओडर पढ़िये उसके बादी तो जमा कराने गए होंगे वो अभी हुआ तो नहीं है सफाई दे रहे हैं हुआ तो नहीं है इसलिए रात के आठ बजे भी बैंड लगा कर रात के ग्यारा बजे भी काला कोट पहन कर कौन लाई वाता है रात के ग्यारा बजे बेंड लगा कर और काला कोट ये काला कोट और बेंड कोट के लिए होता है मानि अदालत के लिए होता है उसके लिए समान घर में बैठ कर खाना खाते समय और घर की थाली के समय थोड़ी होता है शुक्रिया सर तो ये हमारे साथ थे सिनियर एड़ुकेट डॉक्टर एपी सिंग सचिन भी हमारे साथ थे यहाँ पर पानीपत पहुंचे थे और पुलिस अधिकारियों से मिले जांच में इन्होंने सहयोग किया जो शिकायत इन्होंने दी थी अलाकि गुलाम के वकिल गब कहना था उन्होंने भी शिकायत दी है तो अपने उपर लगे तमाम आरोपो को फिलहाल डॉक्टर एपी सिंग और सचिन ने पूरी तरह से नकार दिया है और फिर से गुलाम हैदर के वकिल मौमिन मलिक को कटगरे में खड़ा किया है हुआ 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 है